Hello friends and welcome to the Exams Made Simple and we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 29th of March 2021. तो आज वैसे 30 तारीख है लेकिन आज न्यूज़पेपर द हिंदू नहीं आया है, तो कल का न्यूज़पेपर जो हमने नहीं किया था वो हम आज देख लेते हैं, ठीक है ना। अ, सबसे पहली जो न्यूज़ है वो है CoWIN upgraded 1 crore can register for the jab daily. CoWIN आप क्या है सबसे पहले ये जानना चाहिए आपको। तो कोविन जो है वो एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे कोविड नाइन्टीन के रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं, ठीक है ना। कोविन क्या है? कोविन एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर कोविड नाइन्टीन के रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं। दूसरी चीज़ जो आपको याद रखनी है वह है कोवैक्स। कोवैक्स क्या है? एक्चुअली इंटरनेशनल कोलैबोरेशन है, ठीक है ना। दो चीज़ें आपको न्यूज़ में थी, एक तो है कोविन। कोविन मैंने आपको बता दिया कि ये क्या है। कोविन आपका प्लेटफॉर्म है जहाँ पे इंडिया में लोग रजिस्टर कर सकते हैं और इसकी कैपेबिलिटी जो है वो इंक्रीज कर दी गई है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग रजिस्टर कर सकें, ठीक है ना। दूसरी जो चीज़ है वो है क्या? वो है कोवैक्स। कोवैक्स क्या है? कोवैक्स एक्चुअली में इंटरनेशनल कोलैबोरेशन है। कोवैक्स क्या है? आपका इंटरनेशनल कोलैबोरेशन है जिसके थ्रू, अ, वैक्सीन जो है वो ऐसी कंट्रीज़ में भेजना चाहते हैं जहां पर कि, ए, इनफ रिसोर्सेज नहीं है या फिर जहां पर कि इनफ, अ, इस तरीके के फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है। तो कोवैक्स एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म है और, अ, इसके थ्रू इंटरनेशनल कोलैबोरेशन के थ्रू कंट्रीज़ को वैक्सीन दी जा रही है। अब कोवैक्स फैसिलिटी का, अ, फ़ायदा उठाते हुए पहली कौन सी कंट्री जिसको कि वैक्सीन भेजी गई थी तो वो थी घाना। याद रखिएगा, first country that got the vaccination under using this, uh, COVAX facility was Ghana. तो ये दो तीन फैक्ट आप याद रखिएगा। कोविन प्लेटफॉर्म जो है उसकी कैपेबिलिटी को अपग्रेड किया गया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन डेली दी जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रजिस्टर किया जा सके, ठीक है ना। ये चीज़ थोड़ा आप लोग भी अपने दिमाग में रखिएगा, आप लोग को भी और ज़्यादा, अ, सेफ और सिक्योर रहने का टाइम आ गया है, ठीक है ना, और ये याद रखिएगा। अगली जो न्यूज़ है वो है centre mulls unique ID for all the plots of land by March 2022। 2022 तक, अ, सारे जितने भी प्लॉट्स हैं, लैंड के प्लॉट्स हैं, उनके लिए यूनिक आईडी दी जाएगी बाय मार्च 2022। इसके लिए एक पोर्टल बना, एक डेटाबेस बनाया जाएगा, इसको अल्पिन डेटाबेस बोलते हैं, U L P I N database. याद रखिएगा, सेंटर ने बोला है कि वो 14 डिजिट आइडेंटिफिकेशन नंबर इशू करेंगे। 14 डिजिट आइडेंटिफिकेशन, जैसे आपका आधार कार्ड होता है ना, वैसे ही लैंड के लिए एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर रहेगा और ये जो रहेगा आपका 14 डिजिट आइडेंटिफिकेशन नंबर रहेगा जो कि हर प्लॉट को दिया जाएगा एक साल के अंतर्गत, ठीक है ना। दूसरी चीज के अंदर एक फैसिलिटी और दी जाएगी कि आप इसको अपने आधार और बैंक रिकॉर्ड से जोड़ सकते हो, लेकिन that will be on the voluntarily basis, मतलब कि ये आपके लिए फोर्सफुल नहीं रहेगा। वॉलंटरी बेसिस पे आप चाहें तो अपने आधार से और अपने, अ, जितने भी आपके बैंक अकाउंट हैं उनसे कनेक्ट कर सकते हैं अपने, अ, अपनी लैंड आईडी को, ठीक है ना। तो आपके प्लॉट आईडी या लैंड आईडी रहेगी। अब अल्पिन का फुल फॉर्म क्या है? अल्पिन का फुल फॉर्म है unique land parcel identification number. याद रखिएगा, unique land parcel identification number. And ULPIN बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। It, Scheme has been launched in 10 states this year and will be rolled out across the country by March 2022। और इसके लिए जो डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबल रहेगा वो ऑब्वियसली बात है डिपार्टमेंट ऑफ लैंड रिसोर्सेज रहेगा, and department of land resources there which is which will be handling this thing, ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है ना। And an official who did not wish to be named described it as the, uh, the Aadhaar for the land. जिसको आधार फॉर द लैंड आप बोल सकते हैं, the Aadhaar for the land आप उसको बोल सकते हैं। देखिए यूनिकली, क्योंकि जैसे आप यूनिक आइडेंटिफिकेशन था फॉर द पर्सन, वैसे ये फॉर द लैंड है। इसका नाम भी क्या है, unique land parcel identification number, unique land parcel identification number. अगला जो न्यूज़ है वो है NRC rejection slips to be issued soon. अब एनआरसी रिजेक्शन जो है स्लिप है वो असम में दी जाएगी लोगों को, क्योंकि जो लोग एनआरसी में इंक्लूड नहीं है उनको एनआरसी रिजेक्शन स्लिप दी जाएगी, ठीक है ना। एनआरसी आप सबको पता है national register for the citizens. दो चीज़ें होती हैं, एक होता है एनआरसी, एक होता है एनआरसी यानी कि नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन। अब इसके अंतर्गत क्या होता है, एनआरसी के अंतर्गत आपके जितने भी सिटीजन्स हैं उन सबका नाम रहता है, जितने भी सिटीजन्स हैं कंट्री के, ठीक है ना। और दूसरा जो हमने हम जानते हैं एनपीआर यानी कि नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर। तो नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर जो रहता है ना, उसमें आपके ऐसे लोगों के नाम रहते हैं जो आइदर छः महीने से रह रहे हैं इंडिया में या फिर आए हुए हैं और छः महीने तक रह सकते हैं आगे भविष्य में, तो ऐसे लोगों के नाम इंक्लूड किए जाते हैं, वो आपका एनपीआर के अंदर इंक्लूड किए जाते हैं, ठीक है ना। एनपीआर लिस्ट क्या अभी पहली बार बन रही है, तो ये भी याद रखिएगा एनपीआर लिस्ट पहली बार नहीं बन रही है, 2010 में ऑलरेडी ये लिस्ट बन चुकी है और 2015 में अपडेट भी हो चुकी है, 2015 में अपडेट भी हो चुकी है। अब ये तीसरी बार की है, मतलब ये नेक्स्ट प्रोसेस है, मतलब ऐसा नहीं कि पहली बार बन रही है ना। अगर यूपीएससी आपको कंफ्यूज करता है और बोलता है कि ये पहली बार है जब आपका कहना चाहिए कि एनपीआर बन रहा है, तो वो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये पहली बार नहीं बन रही है। आगे मूव करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स हैं। तो यहाँ पे हम पहले एडिटोरियल में आते हैं जिसमें हम डिस्कस करेंगे इलेक्टोरल बॉन्ड्स के बारे में। यहाँ पे ऑथर ने बस सिंपल सी बात है, इलेक्टोरल बॉन्ड्स के ऊपर जो जजमेंट आया है अभी सुप्रीम कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि स्टे लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो ऑथर ने कहा है कि ये गलत है बिल्कुल, क्योंकि जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स हैं वो ओपेसिटी को बढ़ावा देते हैं। इलेक्टोरल बॉन्ड्स क्या करते हैं, they give rise to opacity. और ओपेसिटी आने से क्या होता है कि जो आपके वोटर्स हैं उनके पास प्रॉपर प्रॉपर कहना चाहिए इन्फॉर्मेशन नहीं रहती है। अगर उनके ऑथर जो वोटर है उनके पास प्रॉपर इन्फॉर्मेशन ही नहीं है, फॉर एग्जाम्पल अगर वोटर चाहे कि वो जानना चाहता है कि किसने किसने कितना कंट्रीब्यूट किया, मतलब वो जानना चाहता है कि सोर्स ऑफ कंट्रीब्यूशन क्या है मनी का टू द पॉलिटिकल पार्टीज, वो नहीं जान सकता है क्योंकि आपने इतना ओपेक रूल बनाया हुआ है। और दूसरा कि आपके जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स हैं इनके भी, इनके बारे में भी नहीं जान सकता। तो अगर ये चीज़ नहीं जान सकता वोटर, तो ये तो ओपेसिटी है, ये तो लैक ऑफ इंफॉर्मेशन है टू द वोटर। मान लो कोई वोटर अपने वोट को सिर्फ इसी चीज़ पे बेस रखता है कि उसको पता चलना चाहिए कि किसको किसको कितने किसने कितना पैसा दिया है, तो ये चीज़ उनको नहीं पता चल रही है। तो अगर उनको लैक ऑफ इंफॉर्मेशन हो रहा है, लैक ऑफ इंफॉर्मेशन के कारण वो इन फुल इंफॉर्मेशन नहीं रख रहे हैं, तो वो इन्फॉर्म्ड वोट नहीं हुआ ना, वो उनका फ्री एंड फेयर इलेक्शन कहाँ हो गया फिर। तो that is the reason why author is मतलब कि Not happy with the current judgment of the Supreme Court, जिसमें उन्होंने कहा कि नहीं इसको रोकने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी चीज़ उन्होंने ये कहा कि, अ, 2018, 19, 20, 3 साल बीत गए, अभी तक तो कुछ नहीं हुआ, आप कैसे, तो ये, ये एक, अ, लॉजिक भी काम नहीं कर रहा है। ऑथर ने कहा कि this logic is also not worth enough, है ना, क्योंकि आप बार बार किसी चीज़ पे मतलब कि इसको ऐसे पोस्टपोन नहीं कर सकते। What you doing is just postponing it. आपने तो ये कह दिया ना कि भाई जब इतने साल कुछ नहीं हुआ तो आप क्या कर रहे हो, ठीक है, बाद में आना। तो हर election by election you are just, uh, postponing the thing and you are not taking any proper judgment on that, ठीक है ना। This is what the author is saying. And इस तरीके के जो एनोनिमस कंट्रीब्यूशंस है ये ब्लैक मनी को भी बढ़ावा देते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग को भी बढ़ावा देते हैं, जो, अ, मनी, अ, कहना चाहिए कि पॉलिटिक्स में जो मनी का रोल है उसको और ज़्यादा बढ़ा देते हैं, है ना। और सारे के सारे जो कंट्रीब्यूशन है लगभग किसी एक ही रूलिंग पार्टी को आ रहे हैं। और ऑब्वियसली बात यही होती है कि कोई भी कंट्रीब्यूट करेगा तो रूलिंग पार्टी को ही कंट्रीब्यूट करना चाहेगा। तो ऐसे में क्या है, जो लेवल प्लेइंग फील्ड है वो लेवल प्लेइंग फील्ड भी नहीं मिल पाती। तो आपको अगर कभी लिखना हुआ, अ, इसके अगेंस्ट की क्या क्या चीज़ें आपको लिखनी है तो आप याद रखिएगा इसमें, जैसे कि आप क्या क्या लिखेंगे, इसमें एक तो मनी का लिखेंगे, मनी का मैटर ज़्यादा हो जाता है। दूसरा इसमें ब्लैक मनी को वाइट कर सकते हैं, यानी कि मनी लॉन्ड्रिंग कर सकते हैं इसके थ्रू। तीसरा इसमें आप लिख सकते हैं कि, अ, जो लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए सारी पार्टीज़ को वो नहीं मिल पाती है। क्यों? क्योंकि ये ज़्यादातर कंट्रीब्यूशन जो है वो हमेशा रूलिंग पार्टी को ही आएंगे। ऑब्वियस सी बात है ना, कोई किसी ऐसे पार्टी को क्यों देना चाहेगा जो पावर पे नहीं है, ठीक है ना। तो these are the things which are important and black money को, अ, यूज़ किया जाता है टू फंड द पार्टीज़। तो ये जो सेफगार्ड्स हैं ये ज़रूरी थे on that, but Supreme Court ने कोई जजमेंट नहीं दिया है। सो लेट्स सी कि आगे फ्यूचर में क्या होने वाला है, ठीक है। आगे मूव करते हैं। लास्ट लाइन जो यहाँ पे लिखी हुआ है, no inter inference can be drawn by a company's disclosure of its total contribution to one or more political parties. It is the time that court recognise that the electoral bond scheme by its very nature undermine the voters right to know, यानी कि इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम जो है they are undermining the voters right to know a thing, मतलब वोटर्स राइट टू नॉलेज को ये अंडरमाइन करते हैं। दूसरा जो आर्टिकल था वो था the needless resurrection of a buried issue. Needless resurrection of a buried issue क्या है एक्चुअली में यहाँ पे ऑथर ने सबसे पहले कोट किया है मिस, अ, एम सब सिद्दीक वर्सेस महंत सुरेश दास के, सुरेश दास केस को। एम सिद्दीक वर्सेस महंत सुरेश दास जो केस है that is regarding the Ram Janmabhoomi temple case, ठीक है ना। इसमें पांच लोगों का जजमेंट आया था, ठीक है ना। उन पांच लोगों के जजमेंट के ने बहुत सारी चीज़ें क्लियर की थी। फॉर एग्जाम्पल, अ, उन्होंने कहा था कि जो उनका जजमेंट था that was an unequivocal expression of the places of worship act special provisions act, places of worship special provisions act 1991। सबसे पहले places of worship, places of worship special provisions act 1991 क्या कहता है? ये एक्ट ये कहता है कि कोई भी जो प-, आपके प्लेस ऑफ रिलीजियस वर्शिप थे तो इसका जो एग्जिस्टेंस फिफ्टींथ अगस्त 1947 में था, ठीक है ना, नो मैटर कि किस इंसिडेंट से कैसे था, लेकिन जो भी स्टेटस इसका फिफ्टींथ अगस्त 1947 का था जिस भी रिलीजियस, रिलीजियस, अ, प्लेस का, उसका वही रहेगा, है ना।
और सेक्शन 5 जो है इसका वो एक्सप्रेसली, एक्सप्रेसली उसमें एग्जेम्प्ट करता है राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद को, ठीक है ना। मतलब कि एक तरीके से कोर्ट क्या कर रही थी, एक तरीके से कोर्ट जो है वो इस जो, जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट है उसको एक तरीके से अपहेल्ड कर रही थी, इसीलिए उसके सेक्शन 5 में उसने राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद को एक, एक एक्सेप्शन के रूप में रखा हुआ है, ठीक है ना। नाउ सुप्रीम कोर्ट ने कई ऑब्जर्वेशंस किए हैं। सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि दो चीज़ें नहीं हो सकती। पहला तो किसी रिलीजियस प्लेस का जो भी है उसका नेचर नहीं चेंज कर सकते हैं आप, जैसे एक रिलीजन से दूसरे रिलीजन में कर सकते हैं, है ना, ये बोल करके कि भैया पहले ऐसा हुआ था या पास्ट में ऐसा हुआ था। दूसरी चीज़, the law preserves the religious character of every place of worship as it existed on 15 August 1947। तो ये दो चीज़ें क्लियर कर दी थी सुप्रीम कोर्ट ने। इसके बाद Supreme Court has also emphatically held that the Places of Worship Act is intrinsically related to the obligation of a secular state. मतलब उनका कहना है कि जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट है it is intrinsically related to the obligation of a secular state. Now the court more pithily stated, historical wrongs cannot be uh, uh, remedied by people taking the law in their own hands. Now this is a very very good thing. Supreme Court ने क्लियरली बोला हुआ है कि क्या आप हिस्टोरिकल रॉन्ग्स को ठीक कर सकते हो just by taking the law in your own hand? If you are taking the law in your own hand, will that correct the historical wrong? तो सिंपल सी बात है, उन्होंने ये कहा है कि, uh, in, in no terms historical wrong को आप यूज नहीं करेंगे एज एन आर्ग्यूमेंट और as an escape route for taking the law in your hand. ये नहीं बोल सकते कि यार बाबर ने ऐसा किया था या उसने ऐसा किया था इसलिए हम अपने, अपने हाथ में लॉ को ले सकते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा, you can not. Then also it's a deeply disturbing move as per the author. Author का ये कहना है कि गवर्नमेंट, जो सुप्रीम कोर्ट है रिसेंटली उसने ये पिटीशन ले लिया है, उसको एक्सेप्ट कर लिया है अगेंस्ट द रिलीजियस, ये Places of Worship Act Special Provisions Act 1991 के अगेंस्ट। तो ये क्यों लिया गया है और एक बिल्कुल जो क्लियर चीज़ है उसको फिर वैलिडेट करना और उसको फिर से दोबारा लेना, this is not the right thing. Let's see how the case moves ahead. लेकिन इनका ऑथर का कहना है कि ये लेना नहीं चाहिए था, ठीक है ना। आगे मूव करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम है। ID for all the land parcels by 2022 centre, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। और the, this is the next step in the Digital India Land Records Modernization Program. Actually में जो ये अल्पिन वाला है ना, unique land parcel identification number, ये एक्चुअली में Digital India Land Records Modernization Program के अंतर्गत है। Digital India Land Records Modernization Program के अंतर्गत का पार्ट है। और ये Digital India Land Records Modernization Program कब स्टार्ट हुआ? तो 2008 में स्टार्ट हुआ था। याद रखिएगा, Digital India Land Records Modernization Program कब स्टार्ट हुआ था? 2008 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है ना।
Department has proposed uh, extension to 2023-24 to complete its original targets. तो डिपार्टमेंट ने इसको इंक्रीज इंक्रीज कर दिया है टाइम लाइन इसका, इस प्रोग्राम का 2023-24 तक, ताकि वो ओरिजिनल जितने भी टारगेट्स थे वो कंप्लीट कर सके, ठीक है ना। नाउ बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए गए, जैसे कि एन जी डी आर एस, जैसे कि जिसको national generic document registration system बोलते हैं, national generic document registration system बोलते हैं। फिर आपका अल्पिन आ गया, linking of court to land records, then integration of consent based Aadhaar number with land records, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें जो हैं ये डिजिटाइजेशन के, के लिए ही की जा रही हैं, और जितने भी ये लैंड डिस्प्यूट्स हैं इनको और ज़्यादा कम करने की भी एक कहने चाहिए कोशिश है। ये आपके जो डिस्प्यूट्स आते हैं ना लैंड, लैंड बेस्ड, उनको भी कम करेगा, ऑब्वियस सी बात है। अगला आर्टिकल आपके जो न्यूज़ है वो है Tamil Nadu has highest revenue deficit among the election bound states. अभी जितने भी इलेक्शंस हो रहे हैं स्टेट्स में, असम, तमिलनाडु, पुडुचेरी, वेस्ट बंगाल, केरला, ऑल इंडिया, ये असम, तमिलनाडु, पुडुचेरी, वेस्ट बंगाल, केरला, इनमें जो सबसे अधिक जो रेवेन्यू डेफिसिट है वो आपका कहाँ पर है, वो आपका तमिलनाडु में है। इकॉनमी की अगर साइज़ की बात करें तो तमिलनाडु की जो इकॉनमी है वो थर्ड लार्जेस्ट है इंडिया में, याद रखिएगा थर्ड लार्जेस्ट है इंडिया में, and followed by West Bengal. West Bengal की ओवरऑल सिक्स्थ लार्जेस्ट है, केरला की ओवरऑल इलेवेंथ लार्जेस्ट है, असम की सेवनटीन्थ लार्जेस्ट है, एंड पुडुचेरी की ट्वेंटी सिक्स लार्जेस्ट है। लेकिन इन सारे स्टेट्स में तमिलनाडु की जो है वो लार्जेस्ट है, एंड टुगेदर इन सारे पाँचों स्टेट्स की मिला लो तो बीस परसेंट इंडिया इकॉनमी कवर हो जाती है। और जो सबसे अधिक रेवेन्यू डेफिसिट है वो केयर की रेटिंग्स के अकॉर्डिंग तमिलनाडु के आ रहा है, ठीक है ना। आगे मूव करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स है। एनआरसी मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी, और एनपीआर भी मैंने आपको बता दिया है। तो आगे मूव करते हैं, क्या कोई और न्यूज़ आइटम्स है जिनके बारे में डिस्कस करना है। Global outrage after Myanmar bloodbath claims over hundred lives. तो यहाँ पे ग्लोबल आउटरेज हुआ है, क्यों? क्योंकि म्यांमार में एक बहुत बहुत ही गलत, बहुत ही वॉयलेंट चीज़ हुई है। उसमें से uh, जो आर्मी थी, मिलिट्री जुंटा थी, उसने सिक्योरिटी फोर्सेस ने ओपन फायर कर दिया एंटी कू प्रोटेस्टर्स के अगेंस्ट। मैं आप सबको पता होना चाहिए कि वहाँ पे कू हो गई थी और जितनी जो मिलिट्री जुंटा थी उसने पावर अपने हाथ में ले ली है। एनएलडी जो वहाँ पे national league for democracy party जो इलेक्शन जीत करके आई थी, उसकी लीडर ऑंग सान सू की को उन्होंने अरेस्ट कर लिया, अंदर हाउस अरेस्ट में रख दिया है। और लगभग 107 लोगों की डेथ हुई है इन this blood bath. मतलब कि कहना चाहिए जो सिक्योरिटी फोर्सेस ने गोली चलाई उसमें लगभग 107 लोगों की मौत हुई है, और इस कारण से ये मुद्दा काफ़ी ज़्यादा उठ रहा है। Now Philippines deploys aircraft as China ships spark tensions. तो यहाँ पे चाइना का जो शिप है वो आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पे चला गया था, फिलीपींस के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में चला गया था, ठीक है ना।
एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में चला गया था। और उसमें पालावान नाम याद रखना ज़रूर, ये नाम पूछा जा सकता है आप लोगों से, तो ये पलावान, पालावान नाम याद रखिएगा। पालावान क्या है? It's the province of Palawan, archipelagic province है फिलीपींस का, ठीक है ना। आर्कीपेलाजिक प्रोविंस है फिलीपींस का, लार्जेस्ट प्रोविंस है कंट्री में, है ना। उनके फिलीपींस में अगर देखोगे तो लार्जेस्ट प्रोविंस रहेगा पालावान, ठीक है ना, इसको याद रखिएगा। और जस्ट स्प्रैटली आइलैंड्स है ना, स्प्रैटली आइलैंड्स के बिल्कुल पास में लाई करता है, तो ये भी आप याद रखिएगा। तो फिलीपींस ने डिप्लॉय किए हैं अपने एयर फोर्सेस को to carry out daily patrols over the flotilla of Chinese vessels, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा जो चाइनीज़ वेसल्स फ्लोट कर रहे हैं उनके अगेंस्ट, उनको ऊपर नज़र रखने के लिए उन्होंने लीव किया है, मतलब कि वहाँ की जो एयरफोर्स है वो जा रही है, ठीक है ना। और यहाँ पे विटसन रीफ है, Whitsun reef is also there, है ना। चाइनीज़ वेसल्स यहाँ पर के आकर रह, रह रहे हैं विटसन रीफ के पास, तो वो छोड़ नहीं रहे हैं, है ना। स्प्रैटली आइलैंड्स के पास आपका विटसन रीफ है, उसको छोड़ नहीं रहे हैं। This is located in the Philippines exclusive economic zone. तो ये जो रीजन आ रहा है ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में आ रहा है जो फिलीपींस का है, ठीक है ना। आगे मूव करते हैं, UN in dialogue with China for unrestricted Xinjiang visit. UN ने कहा है कि चाइना में बीजिंग में वो अनरिस्ट्रिक्टेड विजिट करना चाहते हैं टू फाइंड आउट कि उइघुर मुस्लिम्स जो माइनॉरिटी हैं जिनजियांग प्रोविंस में, उनके अगेंस्ट कितना आपने अत्याचार किया है या कितना क्या किया है। तो एंटोनियो गुटेरेस ने ये चीज़ बोली कि यूनाइटेड नेशंस जो है उसके निगोशिएटर्स जो हैं वो आएंगे बीजिंग में और अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस चाहिए उनको टू the Xinjiang province, ताकि वो उइघुर माइनॉरिटी या उइघुर मुस्लिम जो है उनके स्टेटस पे जिनजियांग में क्या उनका स्टेटस है इसके बारे में वो अच्छे से जानकारी ले सकें। So these are the things from yesterday's newspaper. I hope you liked our video. Please do like, share and subscribe. Keep loving us, keep sharing us. Thank you and have a nice day.